News 18, India पर नहीं क्योंकि अगर सत्ता का संतुलन बर्करा रखना है तो यहाँ पर कोशिश है और ज्यादा पूर्जोर तरीके से और तेज करनी होंगी तो कि कल तक का वक्त है कल ही रिपोर्ट सौपी जाएगी आला कमान को उससे पहले एक रिपोर्ट तयार करके यहाँ पर देनी है स्पिकर साब को यह निविदन किया है केन मेंबर्स को सिर्फ और सिर्फ शो कर नोटिस दिया गया है जो प्टिशन फाइल हुई है और जो उसके साथ अनेक्जर हैं वो हमको सप्लाई नहीं किये गए जबकि जो एंटी डिफेक्शन रूल्स हैं माचल विधान सबा के उसमें पांच-छे कंडिशन हैं जिनको कंप्लाई करके नोटिस बेजना होता है और नोटिस के बाद भी रूल सेवन के मताबक साथ दिन का समय दिया जाता है उन MLA's को जिनके खलाफ नोटिस जाता है रुप्लाई फाइल करने का तो हमने उनसे निवेधन किया है कि हमको साथ दिन का मिनिममम टाइम जो रूल में प्रेस्क्राइब हो दिया जाए ताकि इसका रुप्लाई हम फाइल कर सके दूसरी साइड का कहना है कि कोई देने की ज़रूरत नहीं है किसी चीज़ की करने की ज़रूरत नहीं है तो स्पीकर साब ने कहा कि मेरा दो बज़े विधान सभा का भी सेशन है तो चार बज़े वो दुबारा उसकी सुनवाई करेंगे हमने उनसे निवेदन किया है कि प्रिंसिपल्ज ऑफ नेचुरल जस्टिस के अमसार कम से कम साथ दिन का टाइम दें ताकि वो रिपलाई फाइल कर सकेंगे तो कॉंग्रस की जो छे बागी विधायक है उन पर आज ही फैसला आ सकता है सुनवाई लगातार चल रही है अरुन लगातार हमारे साथ जुड़े हुए हैं अरुन ये जो छे विधायक हैं अंदर खाने आपको क्या इनके बारे में जानकारी ऐसी मिल रही है क्या ये पूर पार्टी की सदस्यों से जाके मिलते हैं उनकी तरफ जाकर करके उनसे मुलाकात करते हैं उसके बाद जो विधान सभा परिसर है उसमें जो जैराम ठाकूर का जो दफ्तर है उसमें जाकर की मिलते हैं उनके साथ बैठते हैं चाय पीते हैं तो संपर्क में वो बीजेपी के है बातचीत वो बीजेपी से कर रहे हैं, कॉंग्रेस पार्टी की तरफ से कोई इस तरह के सारोज़निक प्रकर्टी करण नहीं दिखाई दे रहा है, कि वो कॉंग्रेस के किसी नेता के सामने दिख रहे हैं हो, या फिर राजी के जो प्रभारी है, या फिर मुख्यमंत्री है, य वो उनसे मुलाकात करे बात करें फिलार इस वक्त वो यहां पर नहीं है किसी जगह पर हैं जहां पर अगर kongres उनसे संपर्क कर रही हो तो शायद कुछ बात बने और संपर्क करना पड़ेगा को क्यूंकि अगर वो च्छह वापस नहीं आते हैं अगर एक बार क्लियर हो जाता है उसके बाद कॉग्रेस के सामने विकल्प है जैसा कि आप कह रहे थे नेचुरल जस्टिस के तरह साथ दिन का समय मांग रहे हैं लेकिन विधान सभा के अंदर जो स्पीकर होता है उसका निड़य सरोमान्य होत अगर दो कर सकते हैं बाद में कोट में इसकी सुनवाई होती रहेगी महाराष्ट की सुनवाई कब तक दो है और हाई कोट से लिए के सुप्रिम पोट तक चलिए झाल झाल